नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त aman bhagat और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा तरीका लेके आया हूं जिससे आप पता कर सकते हो कि आपके नाम पे कितना सारा मोबाइल नंबर चल रहा है, मतलब कि आपके डॉक्यूमेंट पे कौन सा कौन सा सिम लिया हुआ है, उसका नंबर क्या क्या है, आप सब कुछ पता कर सकते हो। और आपको अगर लगता है कि कोई आपका नंबर नहीं है, मतलब कि आपने वो नंबर लिया ही नहीं है पर आपके नाम पे वो नंबर चल रहा है, अगर आपको ऐसा कोई नंबर दिखता है वहां पे तो आप उसे ब्लॉक भी कर सकते हो, मतलब कि उस नंबर को आप बंद करा सकते हो एक क्लिक में। खाली आपको एक बटन क्लिक करना पड़ेगा और आपका नंबर बंद हो जाएगा। और वहीं पे आप चेक भी कर सकते हो कि आपके डॉक्यूमेंट पे क्या क्या नंबर लिया हुआ है, कौन सा कौन सा सिम लिया हुआ है, ठीक है, सब डिटेल्स आप चेक कर सकते हो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सीख लेते हैं कि कैसे करके आपको ये सब चेक करना है। दोस्तों तो सबसे पहले आपको अपने फोन में गूगल क्रोम खोल लेना है। तो इधर चूंकि हम गूगल क्रोम खोल लेते हैं और यहाँ पे आपको गूगल में लिख के सर्च करना है संचार साथी। तो इधर देखिए हम संचार साथी लिख के सर्च कर देते हैं। जब हम संचार साथी लिख के सर्च करेंगे तो हमारे सामने टॉप पे एक वेबसाइट देखने को मिलेगा W W W dot Sanchar Saathi dot G O V dot in. आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है और इसे ओपन कर देना है। तो ये जो कि है एक इंडियन गवर्नमेंट की वेबसाइट है जिससे आप सब डिटेल्स चेक करोगे। तो अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है इस वेबसाइट में। आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको इधर में देखने को मिलेगा नो योर मोबाइल कनेक्शंस। तो आपको इस बटन पे क्लिक कर देना है। तो जब आप इस बटन पे क्लिक करोगे तो आपका एक नया पेज ओपन होगा। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारा एक नया पेज ओपन हो गया। अब इधर में जो कि है आपको थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करना है फिर से। अब आप इधर नीचे में आओगे तो यहाँ पे आपको एक बॉक्स देखने को मिलेगा जिसमें लिखा रहेगा टेन डिजिट मोबाइल नंबर। आपको इस बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर लिखना है। अब आप यहाँ पे कौन सा मोबाइल नंबर लिखोगे, यहाँ पे आपको वो मोबाइल नंबर लिखना है जो कि आपके डॉक्यूमेंट पे लिया हुआ है, मतलब कि आपके नाम पे सिम लिया हुआ है। क्योंकि आपको अगर अपने नाम पे कितना सिम चल रहा है वो पता करना है तो आपको इधर में कोई भी एक मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपके नाम पे लिया हुआ है, ठीक है। एक मोबाइल नंबर डालोगे उसी के जरिए पता चल जाएगा कि आपके नाम पे कितने सारे मोबाइल नंबर चल रहे हैं। तो आपको खाली इधर में एक मोबाइल नंबर डालना है जो कि आप यूज कर रहे हो खुद, ठीक है। तो इधर हम फटाफट वो मोबाइल नंबर को डाल देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमने मोबाइल नंबर अपना डाल दिया। अब उसके बाद नीचे में आपको एक और बॉक्स देखने को मिलेगा जिसमें लिखा रहेगा एंटर कैप्चा। तो आपको इस बॉक्स पे क्लिक करना है और ऊपर में देखो आपको कैप्चा लिखा हुआ दिखता है, वही कैप्चा को सेम टू सेम उतार देना है जो भी आपको कैप्चा दिखाई देगा। तो इधर हमारा दिख रहा है two small D small C capital Y small W capital M. तो हम जो कि है ये कैप्चा को एंटर कर दिए। अब वैलिडेट कैप्चा का जो बटन है उस पर हम लोग को सिंपली क्लिक कर देना है। हम उस पर क्लिक करेंगे तो इधर कुछ ऐसा सक्सेस लिखा हुआ आएगा और ओटीपी सेंट लिखा हुआ आएगा। अब हम लोग को ओके पे क्लिक कर देना है और जैसे कि आप देख सकते हो हमारे फोन में एक ओटीपी आया है। तो हम लोग को ओटीपी को देख देख के इधर बॉक्स में डाल देना है जो नीचे ओटीपी वाला बॉक्स है। तो यहाँ पे हम ओटीपी एंटर कर देते हैं।
तो दोस्तों तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने ओटीपी देख देख के डाल दिया जो हमारे मैसेज में आया था। अब उसके बाद सिंपली इधर जो लॉगिन का बटन है उस पर हम लोग को क्लिक कर देना है। तो हम लॉगिन पे क्लिक कर दिए हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने लॉगिन कर लिया और जो कि है कुछ ऐसा खुल के आ जाएगा। तो इधर जैसे कि आप देख सकते हैं मैं नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ तो मेरे नाम पे दिखा रहा है इधर तीन सिम कार्ड है, ठीक है, एक दो तीन, इधर तीन नंबर दिखा रहा है। तो इधर आप देख लो, इधर जो कि पूरा नंबर नहीं दिखाएगा, इधर फर्स्ट का कुछ कुछ डिजिट दिखाएगा और लास्ट का कुछ डिजिट दिखाएगा, ठीक है। तो आप देख लो फर्स्ट का और लास्ट का आपका जो नंबर है वही आपका है ना। अगर आपका कोई नंबर आपको इधर नहीं लग रहा है, ठीक है, आपने जो नंबर लिया ही नहीं है वो अगर इधर कोई नंबर वैसा शो कर रहा है तो आप सिंपली उसको बंद करा सकते हो बहुत ही आसानी से। आपको सिंपली क्या करना है, अगर कोई भी नंबर नहीं लिया हुआ है और इधर शो कर रहा है तो आपको सिंपली उस पर क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लो फर्स्ट वाला नंबर मेरा नहीं है तो मैं उस पर टिक कर दूंगा सबसे पहले बॉक्स पे। अब उसके बाद हम लोग को इधर इस साइड मूव करना है इसे लेफ्ट साइड। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा नॉट माई नंबर, ठीक है, नॉट माई नंबर वाला बटन दिखेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। एंड इस पे क्लिक करने के बाद आपको इधर नीचे में देखने को मिलेगा रिपोर्ट। सिंपली इधर जो नीचे रिपोर्ट का बटन है आपको उस पर क्लिक कर देना है। अगर आप रिपोर्ट के बटन पे क्लिक करोगे तो आपका जो नंबर है जो इधर आपने ब्लॉक किया वो नंबर आपका 24 टू 48 आवर्स के अंदर बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप कोई भी नंबर को यहाँ से ब्लॉक करा सकते हो। अगर आपके नाम पे कोई नंबर दिख रहा है और आपने अगर नहीं ले रखा है, कोई फ्रॉड हो रहा है आपके साथ, तो आप सिंपली उस नंबर को बहुत ही आसानी से ब्लॉक करा सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।